नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल Aman Prayas GK GS में। जैसा कि फ्रेंड्स, आज है आपका 15 December और 15 December के दोस्तों आपको railway gdce का एग्जाम था, जो कि दो शिफ्ट में आपका एग्जाम कंडक्ट हुआ था, फर्स्ट और सेकंड शिफ्ट में। तो फर्स्ट और सेकंड शिफ्ट में आपके जीके और साइंस से जो जो भी प्रश्न पूछे गए थे उनमें से अधिकांश रेल प्रश्न मिल गए थे। तो उन सभी प्रश्नों को अभी हम उसका उत्तर जानने का प्रयास करेंगे। साथ में जिनका 22 और 23 December को एग्जाम है वो भी इस वीडियो को देखिएगा अंत तक, तो आपको एक आइडिया लग सकेगा कि एग्जाम में जो क्वेश्चन है किस प्रकार के पूछे जा रहे हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो आज का जो पहला जो प्रश्न पूछा गया था, विराट कोहली का संबंध किस खेल से है? तो बहुत ईजी क्वेश्चन, विराट कोहली का संबंध आपका क्रिकेट से है, तो इसका राइट आंसर आपका क्रिकेट ही होगा। अगला है कि उष्मा का मात्रक क्या होता है? तो उष्मा का मात्रक की बात करेंगे तो उष्मा का मात्रक आपका जूल होता है, तो इसका राइट आंसर आपका जूल हो जाएगा। इसके अलावा पूछा गया कि निम्नलिखित में कौन व्युत्पन्न मात्रक है, ठीक है। तो देखिए newton, newton, joule, watt, volt और पास्कल, सेल्सियस, ये सभी आपका क्या है, व्युत्पन्न मात्रक हैं। तो इनमें से कोई एक ऑप्शन आपके एग्जाम में होगा, वो राइट आंसर होगा। अगला है किसी वस्तु के विस्थापन की दर को क्या कहते हैं, ये क्वेश्चन पूछा गया है। तो किसी वस्तु की विस्थापन की दर को हम लोग वेलोसिटी यानी कि वेग के नाम जानते हैं, तो इसका राइट आंसर होगा वेग यानी कि किसी वस्तु के विस्थापन की दर को एक या निश्चित दिशा में प्रति सेकंड वस्तु के द्वारा तय के विस्थापन को वेग कहते हैं, इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो वीडियो में आगे बढ़े फ्रेंड्स, से पहले आपको बता दें कि अगर आप आगामी किसी भी एग्जाम का तैयारी कर रहे हैं तो तैयारी करने में सबसे अच्छा जो आपका एक तरीका है कि आप किसी भी एग्जाम का मॉक टेस्ट लगा, ए, लगाते हैं तो एक आप अच्छी तैयारी कर सकते हैं। मॉक टेस्ट आप लगाइए कहाँ, तो मॉक टेस्ट लगाने का जो सबसे अच्छा प्लेटफॉर्म है फ्रेंड्स वो आपका टेस्ट बुक है। टेस्ट बुक के ऊपर अभी ऑफर भी चल रहा है आपका WARMTH OF SUCCESS SALE के नाम से, जो कि आपका 15 से 18 December तक चलना है। तो इस सेल का अगर आप लाभ उठाना चाहते हैं तो इस सेल में आपको टेस्ट बुक का जो पास है ईयरली का वो दो सौ उनहत्तर रुपये में, जो, जो Pass Pro है आपका वो तीन सौ उनसठ रुपये में मिलने वाला है। साथ में coupon code APG use कीजिएगा तो आपको 10% का एक्स्ट्रा ऑफ मिलेगा। जैसा कि आपको जनवरी, ये जनवरी के माह में रेलवे की वैकेंसी भी आने वाला है तो उसमें भी आपको ये सहायक होगा। साथ में रेलवे, एसएससी, बैंक या अदर, अदर आपके कोई भी स्टेट लेवल का एग्जाम होता है उसमें उसकी, उस एग्जाम का आप मॉक टेस्ट दे सकते हैं। साथ में आप उसका पी वाई क्यू को भी अटैम्प्ट कर सकते हैं एक ही मॉक में एक साल के लिए, ठीक है। तो इस ऑफर का लाभ उठा लीजिएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, कूपन कोड APG जरूर यूज कीजिएगा, ठीक है। चलिए हम लोग वीडियो में आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, वह है कि चिमटा किसका उदाहरण है। देखिए चिमटा की बात करेंगे तो ये क्वेश्चन पूछा गया चिमटा किसका उदाहरण है, तो चिम, चिमटा सबसे पहले तो उत्तोलक का उदाहरण है। उत्तोलक में भी पूछेगा तो तृतीय उत्तोलक का उदाहरण है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा एक चिमटा की जोड़ी तृतीय उत्तोलक है जहां आयास मध्य में होता है, ठीक है। इसके अलावा उत्तोलक तीन प्रकार का होता है, प्रथम श्रेणी का, द्वितीय श्रेणी का और तृतीय श्रेणी का। प्रथम श्रेणी के उत्तोलक में आलम जो होता है वो आपका मध्य में होगा, इसका उदाहरण है पलास हो गया, कैंची हो गया, सरौता हो गया। द्वितीय श्रेणी के उत्तोलक की बात करते हैं तो भार जो होता है आपका मध्य में होता है, उदाहरण के लिए आपका चक्का हो गया, दरवाज़ा हो गया, बोतल हो गया। तृतीय श्रेणी के उत्तोलक की बात करते हैं तो इसका जो आयास है आपका मध्य में होता है, उदाहरण के लिए चिमटा हो गया, फावड़ा हो गया, ठीक है। इन सभी को याद रखिएगा।
अगला है किसी उत्तोलक के आलंब सिर पर है और लगाया गया बल दूसरे सिर पर है तथा भार मध्य होता है, उसे क्या कहते हैं? तो उसे आपका द्वितीय श्रेणी के उत्तोलक कहते हैं। ये सभी आपके फर्स्ट के एग्जाम में पूछा गया था, तो इसको भी याद रख लीजिएगा। अगला है वायुमंडलीय दाब का एसआई मात्रक क्या होता है? तो वायुमंडलीय दाब का एसआई मात्रक आपका बार होता है, तो इसका राइट आंसर आपका बार होगा। वायुमंडलीय दाब की बात करेंगे तो टेन के पावर माई टेन के power five newton metre square यानी कि एक बार के बराबर होता है। अगला है पृथ्वी पर किसी वस्तु का द्रव्यमान अगर एक के जी है तो चंद्रमा पर द्रव्यमान कितना होगा? तो पृथ्वी पर अगर द्रव्यमान एक के जी है तो चंद्रमा पर द्रव्यमान भी आपका एक के जी ही होगा, क्योंकि द्रव्यमान जो है आपका चेंज नहीं होता है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर आपका एक ही के जी होगा। अगला है महाराष्ट्र में खुले सांस्कृतिक केंद्र का क्या नाम रखा गया है? तो अभी हाल ही में महाराष्ट्र में एक खुला सांस्कृतिक केंद्र बनाया गया है जिसका नाम रखा गया है नीता मुकेश अंबानी कल्चरल सेंटर, ठीक है, N M S N M A C C, ठीक है, इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला है द्रव्यमान का एसआई मात्रक पूछा गया था, तो द्रव्यमान का एसआई मात्रक की बात करेंगे तो द्रव्यमान का एसआई मात्रक आपका किलोग्राम होता है, तो इसका राइट आंसर आपका किलोग्राम होगा, ठीक है। इसके अलावा नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया कि निम्नलिखित में कौन सा मूल मात्रक है? तो मूल मात्रक की बात करते हैं तो मूल मात्रक मात्रकों की अंतर्राष्ट्रीय प्रणाली के द्वारा परिभाषित आधार मात्रक है। यह मात्रक किसी अनुमात्रक से व्युत्पन्न नहीं है, इसलिए इन्हें मूल मात्रक कहा जाता है। इसका कुछ उदाहरण है जैसा कि आपका सात मूल मात्रक होता है, लंबाई लंबाई के लिए मीटर, समय के लिए सेकेंड, वजन के लिए किलोग्राम, विद्युत धारा के लिए एम्पियर, ताप के लिए केल्विन, पदार्थ की मात्रा के लिए मोल और ज्योति तीव्रता के लिए कैंडला, ठीक है, इसमें से एक ऑप्शन कोई होगा। अगला है इसी को डीसी में परिवर्तित कौन करता है? तो इसी को डीसी में परिवर्तित करने का उपकरण का नाम है दिष्टकारी, ठीक है, दिष्टकारी इसका राइट आंसर हो जाएगा। दिष्टकारी एक ऐसा उपकरण है जो द्विदिशीय प्रत्यावर्ती धारा यानी कि एसी को एक दिशीय दिष्ट धारा यानी कि डीसी में परिवर्तित करता है। दिष्टकारी वैक्यूम ट्यूब डायोड और क्रिस्टलीय रेडियो रिसीवर से लेकर सिलिकॉन आधारित डायोड तक कई तरह के भौतिक रूप ले सकते हैं। अगला है संयुक्त राष्ट्र संघ का मुख्यालय कहाँ है? तो संयुक्त राष्ट्र संघ का मुख्यालय आपका न्यूयॉर्क में है, न्यूयॉर्क में है, जो कि संयुक्त राष्ट्र अमेरिका में पड़ता है। संयुक्त राष्ट्र स्थापना की बात करेंगे तो चौबीस अक्टूबर उन्नीस सौ पैंतालीस को संयुक्त राष्ट्र संघ का स्थापना हुआ था ताकि आपका विश्व युद्ध तृतीय वाला ना हो। अगला है भारत के प्रथम प्रधानमंत्री कौन है? तो भारत के प्रथम प्रधानमंत्री आपके जवाहरलाल नेहरू जी हैं। इसके अलावा सेकंड प्रधानमंत्री आपके लाल बहादुर शास्त्री जी हैं, इसको भी याद देखिएगा। वर्तमान में प्रधानमंत्री आपके नरेंद्र मोदी जी हैं, इसको भी याद देखिएगा, ठीक है। इसके अलावा और क्या याद रखिएगा, भारत की पहली महिला प्रधानमंत्री आपकी इंदिरा गांधी जी हैं, इसको भी याद रखिएगा। अगला है जीडीपी का फुल फॉर्म क्या होता है? तो जीडीपी की फुल फॉर्म इसका राइट आंसर हो जाएगा ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट, इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। सबसे पहले आपका 1935-44 में सकल घरेलू उत्पाद शब्द का उपयोग किया गया था, तो जीडीपी का फुल फॉर्म पूछा गया था तो ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट यानी कि सकल घरेलू उत्पाद इसका राइट आंसर होगा हिंदी में। अगला है सीबीआई के वर्तमान अध्यक्ष कौन है? तो सीबीआई सीबीआई यानी कि सेंट्रल ब्यूरो इन्वेस्टिगेशन के आपके अध्यक्ष पूछे गए थे, तो इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा प्रवीण सूद। प्रवीण जो सूद है आपके कर्नाटक के डीजीपी भी रह चुके हैं, जो कि अब सीबीआई के निदेशक के रूप में कार्यरत हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वर्तमान में संयुक्त राष्ट्र संघ का महासचिव कौन है? तो वर्तमान में जो संयुक्त राष्ट्र संघ है उसके जो महासचिव है आपके एंटोनियो गुटेरस है, तो इसका राइट आंसर आपका एंटोनियो गुटेरस, इसका राइट आंसर होगा। अगला है भेल का फुल फॉर्म आपसे पूछा गया था, तो भारत हैवी इलेक्ट्रिकल लिमिटेड आपका इसका राइट आंसर हो जाएगा। Bharat heavy electrical limited Bharat में सार्वजनिक क्षेत्र की इंजीनियरिंग और विनिर्माण क्षेत्र की सबसे बड़ी कंपनी है।
नेक्स्ट आपका है निम्नलिखित में से किस देश की सीमा भारत के साथ नहीं लगती है? तो भारत की जो सीमा है कुल भूमि सीमाएं आपकी पंद्रह हज़ार एक सौ छः पॉइंट साठ किलोमीटर है, जो केंद्रशासित प्रदेश सहित अठारह राज्यों और बारह किलो से होकर गुजरती है, ठीक है। अंतर्राष्ट्रीय सीमा पूछा गया था, तो अंतर्राष्ट्रीय सीमा की बात करेंगे तो भारत के साथ सात अंतर्राष्ट्रीय सीमाएं लगती हैं। कौन कौन सा सात अंतर्राष्ट्रीय सीमा है? तो एक आपका बांग्लादेश है, दूसरा आपका चीन है, तीसरा आपका अफगानिस्तान है, चौथा म्यांमार है, पांचवा भूटान है, छठा नेपाल है और सातवां आपका पाकिस्तान है, ठीक है। तो इन सभी की जो सीमाएं हैं आपके भारत से लगती है। बाकी समुद्री सीमा की बात करेंगे तो श्रीलंका से लगता है, मालदीव से लगता है, इंडोनेशिया से लगता है, इन सभी की सीमाएं समुद्री सीमा लगता है, लेकिन स्थलीय उन सात देशों से ही लगता है। अगला है राज्यसभा में राष्ट्रपति कितने सदस्य मनोनीत करता है? तो राज्यसभा में बात करेंगे तो राष्ट्रपति के द्वारा बारह सदस्य का मनोनीत मनोनीत किया जाता है। साहित्य के क्षेत्र में, कला के क्षेत्र में, विज्ञान के क्षेत्र में, इन सभी क्षेत्रों में राज्यसभा में जो राष्ट्रपति है बारह सदस्यों की मनोनीत करता है। ये जो प्रावधान है कि बारह सदस्य मनोनीत किया जाएगा राष्ट्रपति के द्वारा, ये किस देश के संविधान से लिया गया है? तो इसको भी याद रखिएगा, आयरलैंड, आयरलैंड के संविधान से लिया गया है। इसके अलावा राज्यसभा में अधिकतम जो संख्या हो सकता है आपका दो सौ पचास तक हो सकता है, ठीक है, जिसमें से आपका दो सौ अड़तीस सदस्य आपका राज्यों से होगा और बारह जो दो सौ अड़तीस जो सदस्य होगा आपका राज्यों तथा संघ शासित क्षेत्रों से होगा और आपका बारह सदस्य राष्ट्रपति के द्वारा नामांकित किया जाएगा। वहीं पर बात करेंगे वर्तमान में, तो वर्तमान में दो सौ तैंतालीस सदस्य आपके राज्यसभा में, और लोकसभा की बात करते हैं तो लोकसभा में अधिकतम संख्या पाँच सौ पचास हो सकता है, वर्तमान में आपका पाँच सौ तैंतालीस है, ठीक है। नेक्स्ट आपका है कौन सा तारा दिन में संकेत करता है, प्रकाश प्रदान करता है? तो इसका राइट आंसर आपका सूर्य हो जाएगा। सूर्य नामक तारे के प्रकाश से पृथ्वी है प्रकाशमान होती है, जिसे हम दिन कहते हैं। उसी राज में, उसी प्रकाश में अन्य तारे दिखाई नहीं देते हैं। अगला है माउंट एवरेस्ट किस पर्वतमाला का भाग है? तो माउंट एवरेस्ट की बात करते हैं तो जो माउंट एवरेस्ट है वो दोस्तों आपका हिमालय का हिस्सा है, तो इसका राइट आंसर आपका हिमालय हो जाएगा। दुनिया का सबसे ऊंचा पर्वत शिखर है जिसकी ऊंचाई आपका आठ हज़ार आठ सौ अड़तालीस पॉइंट एट सिक्स मीटर है, इसको भी याद रखिएगा। अगला है टेलीफोन का आविष्कार किसने किया था? टेलीफोन के आविष्कार की बात करते हैं तो टेलीफोन का आविष्कार आपका अलेक्जेंडर ग्राहम बेल के द्वारा किया गया था। अगला है कि उन्नीस सौ अट्ठासी में मतदान की उम्र कितनी थी? तो उन्नीस सौ अट्ठासी में बात करेंगे तो मतदान की उम्र थी इक्कीस वर्ष, ठीक है। जब तक आप इक्कीस वर्ष का नहीं हो सकते थे उस समय तो आप मतदान नहीं डाल सकते थे, लेकिन आपका बासठवां संविधान संशोधन होता है, उसके माध्यम से जो मतदान करने की उम्र होती है इक्कीस से घटाकर आपका अठारह साल कर दिया जाता है। इस बात को भी याद रखिएगा। उस समय प्रधानमंत्री आपके प्रधानमंत्री थे राजीव गांधी। नेक्स्ट आपका है कि भारत के पूर्वी तट पर कौन सा पोर्ट स्थित है, यानी कि बंदरगाह। तो भारत के पूर्वी तट की बात करेंगे तो आपका कोलकाता बंदरगाह हो गया, हल्दिया बंदरगाह हो गया, पारादीप बंदरगाह हो गया, विशाखापट्टनम बंदरगाह हो गया, चेन्नई हो गया, एन्नोर हो गया और तूतीकोरिन हो गया। ये सभी बंदरगाह आपके भारत के पूर्वी तट पर है। इनमें से कोई एक ऑप्शन आपके एग्जाम में दिया गया होगा, वो इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसके अलावा पश्चिमी तट की बात करेंगे तो मुंबई हो गया, कांडला हो गया, इसके अलावा न्यू मंगलोर हो गया, ये सभी जो बंदरगाह है आपका भारत के पश्चिम तट पर है। और इसके अलावा कांडला जो कि गुजरात में है, ये भी आपका पश्चिम तट पर एक प्रमुख बंदरगाह है। बाकी पूर्वी तट पर कोलकाता, हल्दिया, पारादीप, विशाखापट्टनम, चेन्नई, एन्नोर, तूतीकोरिन है।
नेक्स्ट आपका है where is the headquarter of eastern rail eastern railway zone, ठीक है। ईस्टर्न रेलवे जोन का आपसे हेडक्वार्टर पूछा गया था, तो इसका राइट आंसर आपका कोलकाता हो जाएगा। कोलकाता में आपका ईस्टर्न रेलवे जोन का हेडक्वार्टर है। साथ में ईस्टर्न रेलवे की बात करेंगे तो इसका भी क्वार्टर कोलकाता में है। ईस्ट सेंट्रल रेलवे का ये क्वार्टर आपका हेडक्वार्टर हाजीपुर में है। ईस्ट कोस्ट रेलवे का क्वार्टर भुवनेश्वर में है। नॉर्थन दिल्ली का क्वार्टर हेडक्वार्टर आपका न्यू दिल्ली में है। नेक्स्ट आपका what is the eastern port, ठीक है, वही क्वेश्चन है। ईस्टर्न पोर्ट की बात करेंगे तो तूतीकोरिन हो गया, विशाखापट्टनम हो गया, पारादीप, कोलकाता, चेन्नई, ये सब इंदौर, ये सभी क्या है आपके ईस्टर्न पोर्ट हैं। अगला है किस कंपनी ने आईफोन मेक इन इंडिया यानी कि भारत में आईफोन बनाने का घोषणा किया है, तो टाटा इसका राइट आंसर हो जाएगा। टाटा के जो अभी सीईओ हैं वो आपके राजीव चंद्रशेखर हैं, उन्हीं ने घोषणा किया था कि टाटा जो ग्रुप से भारत में आईफोन बनाने वाली विस्ट्रॉन फैक्ट्री पर अधिग्रहण कर लिया है, ठीक है। अगला है कि फुल फॉर्म पूछा गया था, जीडीपी का तो बता दिए, सार्क का पूछा गया था तो सार्क का फुल फॉर्म आपका the South Asian Association of Regional Corporation, SAARC का फुल फॉर्म होगा। बीपीओ का पूछा गया था तो बिजनेस प्रोसेस आउटसोर्सिंग हो जाएगा। बेल का पूछा गया था तो भारत हैवी इलेक्ट्रो इलेक्ट्रिकल्स लिमिटेड होगा। जीडीपी का तो बता चुके हैं। अगला है गवर्नमेंट कंपनी कौन सी है, कौन सी नहीं है पूछा गया था, तो रिलायंस पेट्रो आपका एक प्राइवेट कंपनी है, तो इसका राइट आंसर होगा। बाकी तीन कंपनी जो दो दिया गया था वो आपका गवर्नमेंट था। अगला है who launch earthquake alert on Android phone, तो इसका राइट आंसर गूगल हो जाएगा, गूगल ने ही लॉन्च किया है, ठीक है इसको। अगला है कि वर्ल्ड कप 2023 में कप्तान कौन था भारत का, तो भारत के कप्तान थे रोहित शर्मा जी थे। अगला है विराट कोहली का खेल संबंध आपको बता चुके हैं, क्रिकेट से है। अगला है कि 2 अक्टूबर को किसकी एक सौ चौवनवीं जयंती मनाई गई है, तो 2 अक्टूबर के दिन हम लोग किसकी एक सौ चौवनवीं जयंती मनाए हैं, तो 2 अक्टूबर के दिन हम लोग किसकी जयंती मनाते हैं, तो महात्मा गांधी जी की जयंती मनाते हैं, तो उनकी जयंती ही एक सौ चौबीसवीं जयंती के तौर पर हम लोग दो हज़ार तेईस में मनाए हैं। साथ में 2 अक्टूबर के दिन हम लोग लाल बहादुर शास्त्री की भी जयंती मनाते हैं, इस बात को नहीं भूलना है। अगला है किस राज्य में प्रार्थना समाज पर हमला हुआ है, तो अभी हाल ही में केरला केरला जो राज्य है वहाँ पर एक ए, धमा ए, हमला देखने को मिला है, ठीक है, तो इसको भी याद रख लीजिएगा, केरला स्टेट पर मिला है। अगला है साधारण बैटरी में कौन सा अम्ल पाया जाता है, तो सल्फ्यूरिक अम्ल इसका राइट आंसर हो जाएगा। साधारण बैटरी में कौन सा अम्ल पाया जाएगा, तो सल्फ्यूरिक अम्ल पाया जाता है। अगला है पारिस्थितिक तंत्र में किसका बुरा प्रभाव पड़ता है, तो इसका आपके ऑप्शन क्या दिया गया था उसके अनुसार इसका राइट आंसर हो सकता है, तो जो लोग एग्जाम देकर आए कमेंट सेक्शन में बताइएगा। अगला है एमबी का फुल फॉर्म पूछा गया था, तो एमबी का फुल फॉर्म होता है मेगाबाइट, इसका राइट आंसर आपका मेगाबाइट हो जाएगा। एक मेगाबाइट बराबर सौ किलोबाइट होता है, इसको भी याद रखना है। अगला है डिस्प्ले इनपुट है या आउटपुट पूछा गया था, तो आउटपुट डिवाइस कंप्यूटर से प्रोसेस इनपुट लेते हैं और इसे इस तरह प्रदर्शित करते हैं कि इंसानों के लिए समझना आसान हो। स्क्रीन किसी कंप्यूटर की आउटपुट डिवाइस होती है, ठीक है, तो डिस्प्ले यानी कि स्क्रीन क्या है, आउटपुट डिवाइस है, इस बात को भी याद रखना है। अगला है पब्लिक सेक्टर में पब्लिक सेक्टर में गवर्नमेंट है जो कितने परसेंट हिस्सेदारी होती है, तो बावन परसेंट इसका राइट आंसर हो सकता है, कंफर्म नहीं है।
अगला है कंप्यूटर का मस्तिष्क किसे कहा जाता है? तो सीपीयू को कहा जाता है, सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट, जिसे कंप्यूटर सीपीयू शॉर्ट फॉर्म कहा जाता है, इसे ही कंप्यूटर का मस्तिष्क कहा जाता है। इसका जो आविष्कार है इतावली भौतिक वैज्ञानिक फेडरिक फगिन ने किया था, फेडरिको फेडरिको फगिन ने किया था। द्रव का गैस में बदलना क्या कहलाता है? तो वाष्पीकरण इसका राइट आंसर होगा। द्रव का गैस में बदलना वाष्पीकरण कहलाता है। जब कोई द्रव अपने फेस को द्रव से गैस में बदलता है तो वाष्पीकरण के रूप में जाना जाता है। अगला है कंप्यूटर की सबसे छोटी इकाई पूछा गया था, ऑप्शन में बाइट, मेगाबाइट, गीगाबाइट दिया गया था, तो इसका राइट आंसर क्या हो सकता है? तो इसका राइट आंसर आपका बाइट्स होगा, ठीक है, बाइट्स होगा। एक किलो बाइट्स, एक किलो बाइट के बराबर, एक किलो बाइट के बराबर एक हज़ार चौबीस बाइट होता है, जो कि कंप्यूटर का सबसे छोटा इकाई भी है। अगला है कार्य करने की क्षमता को क्या करते हैं? तो कार्य करने की क्षमता को हम लोग ऊर्जा कहते हैं। अगला है कार्य करने की दर को क्या करते हैं? तो कार्य करने की दर को शक्ति कहते हैं। ये सभी एग्जाम आपके एग्जाम में पूछा गया है। अगला है प्रकाश संश्लेषण कौन सी अभिक्रिया है? तो प्रकाश संश्लेषण एक रासायनिक रासायनिक अभिक्रिया है, याद रखिएगा। प्रकाश संश्लेषण एक रासायनिक अभिक्रिया, रासायनिक अभिक्रिया उस अभिक्रिया कहते हैं जब दो आपके अभिक्रिया हो तो एक नया पदार्थ उत्पन्न होता है, या तो, तो रासायनिक प्रकाश संश्लेषण में ग्लूकोज का निर्माण होता है, इस कारण इसे रासायनिक प्रक्रिया कहते हैं। अगला है लोकसभा में नामित कुल सदस्यों की संख्या, कुल सदस्यों की संख्या आपका है 550 अधिकतम, और अभी वर्तमान में 543 ही है, इसको भी याद रखिएगा। लोकसभा जो है पाँच वर्षों तक आपका इसका गठन होता है, पाँच वर्षों के लिए कार्यकाल होता है। अगला है सबसे ज़्यादा स्टील उत्पादन करने वाला सबसे पुरानी कंपनी है टाटा स्टील, तो इसका राइट आंसर टाटा स्टील या टिस्को हो जाएगा। इसके अलावा एंड्रॉयड अर्थक्वेक अलर्ट सिस्टम किसने लॉन्च किया है? तो गूगल ने लॉन्च किया है। एक आपका सरदार वल्लभ भाई पटेल से भी क्वेश्चन था इकतीस अक्टूबर, तो इस देखिए ये सरदार वल्लभ भाई पटेल जी की जयंती इकतीस अक्टूबर को हम लोग मनाते हैं, जिसे एकता दिवस के नाम से मनाया जाता है। ब्लड रिलेशन से दो क्वेश्चन था, स्टूडेंट के द्वारा भेजा गया है। सिंप्लीफिकेशन से पाँच क्वेश्चन था। इसके अलावा एलसीएम से आपका दो क्वेश्चन था, एक क्वेश्चन आपका प्रॉफिट एंड लॉस से था, कंप्यूटर से, कंप्यूटर के हार्डवेयर एंड सॉफ्टवेयर से क्वेश्चन देखने को मिल रहा है। ट्रेन की स्पीड को मीटर सेकेंड में कन्वर्ट करना था, ठीक है, एक क्वेश्चन आपका परसेंटेज से था, ठीक है। इस प्रकार का जो आज का एग्जाम हुआ था आपका, ऐसा स्टूडेंट के द्वारा भेजा गया एनालिसिस था। आशा करते हैं वीडियो पसंद आया है। वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नए होंगे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। इसी तरह से railway gdce से हर पल अपडेट को पाने के लिए। साथ में अगर आप किसी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, मॉक टेस्ट देना चाहते हैं तो टेक्स्ट बुक से जुड़ना नहीं भूलिएगा, कूपन कोड APG के साथ, ठीक है। जय हिंद।